जी हाँ दोस्तों, भारत बनाम श्रीलंका 17 तारीख को खेला जाएगा एशिया कप का final मैच। आपको बताते चलूँ, भारत ने सात बार एशिया कप का खिताब जीता है, वहीं श्रीलंका ने छः बार। भारत और श्रीलंका ये पहली बार ये मौका नहीं है कि जब final में मुलाकात होगी। ये मैच काफ़ी इंटरेस्टिंग होगा, टर्निंग ट्रैक नज़र आ रहा है। भारतीय टीम में क्या बदलाव होंगे, कौन सा खिलाड़ी इंजर्ड हुआ है, मौसम का क्या होगा हाल, इन सभी विषयों की चर्चा करेंगे इस वीडियो में। मैं हूं विक्रम यादव, आप देखना शुरू कर चुके हो the cricket lion show. फटाफट के अंदाज में इस वीडियो को लेकर जाएंगे भारत बनाम श्रीलंका। जी हाँ दोस्तों, मौसम का हाल थोड़ा सा बेहाल हो सकता है, सत्तर फीसदी बारिश के हैं चांसेस और यहाँ पर बादल गरजेंगे और बारिश हो सकती है। लेकिन आपको बता दें चलूँ, रिजर्व डे यहाँ पर है, इकतीस डिग्री होगा तापमान, अस्सी फीसदी ह्यूमिडिटी, अठारह किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चलेगी हवाएं। तो रिजर्व डे है एक अठारह तारीख का, तो कहीं ना कहीं दिक्कत तो नहीं है, लेकिन बारिश होगी ज़रूर, ये एक सवाल है। और जब बारिश होती है तो आर प्रेमदासा कुछ इस प्रकार से नज़र आता है। ग्राउंड की अगर हम बात करें, ग्राउंड काफ़ी बड़ा है, यहाँ पर सिंगल्स डबल निकालना काफ़ी इजी है। एक रन को दो रन में कन्वर्ट करना एक बल्लेबाज की खासियत, और यहाँ पर ऐसे बल्लेबाज काफ़ी बेहतर तरीके से रन बनाते हैं। पिच में भी आउटफील्ड की अगर हम बात करें, बारिश होने के बावजूद भी आउटफील्ड काफ़ी तेज़ रहता है, तो यहाँ पर रन बनते हैं, लेकिन विकेट भी यहाँ पर जाता है। और ये final मैच है तो मुझे नहीं लगता है कि ढाई सौ या फिर दो सौ साठ से ज़्यादा रन बनेंगे, काफ़ी क्रूशल मैच होगा। आगे अगर हम बात करें पिच रिपोर्ट की, तो बारिश के आसार हैं और एक्सपेक्टेड यही है कि पिच स्पिनर्स को मददगार करेगी। और यहाँ पर जैसे जैसे गेम प्रोग्रेसिव होता है, यहाँ पर विकेट मिलता ज़रूर है स्पिनर्स को, और अगर कोई बल्लेबाज सेट हो जाता है तो उससे रन भी बनता है, ऐसा नहीं है कि रन नहीं बनता है। ये एक अच्छी पिच है वनडे क्रिकेट खेलने के लिए, मतलब ना तो बहुत ज़्यादा बॉलिंग फ्रेंडली है, ना तो बहुत ज़्यादा बैटिंग फ्रेंडली, अच्छी पिच है। तो यहाँ पर बॉलर्स ही ज़्यादा तक मैच में रहेंगे। फिलहाल अगर बात करें लास्ट दस मैचों की, तिरालीस फीसदी विकेट फास्ट बॉलर्स को मिला है, सत्तावन फीसदी विकेट स्पिनर्स को मिला है। ये आंकड़ा आज से छः मैच पहले अलग था, लेकिन अब अलग है, अब फास्ट बॉलर्स को भी विकेट मिल रहा है। तो ये अच्छी पिच है, यहाँ पर अंडर the light गेंद स्विंग भी होती है, तो बॉलर्स काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाएंगे। फिलहाल पिछले तीन मैचों की अगर हम बात करें, कल के दिन जो मैच खेला गया था बांग्लादेश बनाम इंडिया का, इंडिया की टीम छः रन से वो मैच हार गई थी। बांग्लादेश ने दो सौ पैंसठ रन बना दिए थे। यहाँ पर बांग्लादेश के आठ विकेट गिरे थे और काफ़ी बेहतर साझेदारी तस्कीन हृदय और उनके कप्तान शकीब अल हसन के बीच में हुई थी। और यहाँ पर भारत की ओर से शुभमन गिल और अक्षर पटेल ने काफ़ी बेहतर बल्लेबाजी की थी। तो ये कहीं ना कहीं यहाँ पर जब बल्लेबाज सेट हो जाता है तो वो क्रिकेटिंग शॉट अगर खेलता है तो लंबा खेल सकता है, ये अच्छी बात है। इससे पहले जो मैच हुआ था पाकिस्तान श्रीलंका का, वहाँ पर भी श्रीलंका की अगर हम बात करें आठ विकेट उनका गया था और पाकिस्तान का सात विकेट गया था। उससे पहले जो मैच हुआ था भारत श्रीलंका का, दोनों ही टीमें ऑल आउट हुई थी। तो ये आप याद रखें, यहाँ पर विकेट जा सकता है, स्पिनर्स मददगार हो सकते हैं। 160 ओडीआई मैचेस अभी तक खेले जा चुके हैं। अट्ठासी पहले बल्लेबाजी करने वाली और बाद में बल्लेबाजी करने वाली टीम ने बासठ मुकाबले जीते हैं, यानी टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करना थोड़ा सा सही रहेगा, लेकिन मौसम का हाल इस प्रकार से है कि चेजिंग भी गलत फैसला नहीं होगा। फिलहाल अगर हम बात करें लास्ट दस मैचों के इस ग्राउंड पर, श्रीलंका ने सत्तर फीसदी मैचेस जीते हैं, एवरेज स्कोर दो सौ इकतीस, हाई स्कोर तीन सौ और लोएस्ट स्कोर एक सौ साठ होता है। भारत की अगर हम बात करें अस्सी फीसदी मैचेस जीता है, दो सौ पचहत्तर भारत का औसतन स्कोर रहता है और तीन सौ पचहत्तर हाई स्कोर रहा है, एक दो सौ तेरह भारत का लोएस्ट स्कोर इस ग्राउंड आर प्रेमदासा में पिछले दस मुकाबले के ये आंकड़े हैं। बात करते हैं इस ग्राउंड के ओवरऑल दो सौ दो सौ बत्तीस, दो सौ इकतीस, दो सौ तीस इस प्रकार से हम पिछले जितने भी मैचेस कवर किए हैं यही एवरेज स्कोर रहता है पहले इनिंग का। दूसरे इनिंग का एक सौ तिरासी पिछले मैच में हम कवर कर रहे थे तब, लेकिन अब एक सौ चौरासी है, तो एक आध दो फ़र्क हुआ है। बहुत ज़्यादा दूसरे इनिंग में रन बनते नहीं है और चेजिंग उतना अच्छा हो नहीं पाता है। हाई स्कोर की बात करें तीन सौ पचहत्तर, लोएस्ट स्कोर की बात करें एक सौ तीन, हाईएस्ट चेस की बात करें दो सौ बानवे, यानी दो सौ बानवे से ज़्यादा यहाँ पर चेस हुआ नहीं है, ये एक इंपॉर्टेंट चीज़ है। लोएस्ट डिफेंड की अगर हम बात करें एक सौ आठ। फिलहाल रिसेंट फॉर्म की अगर बात करें तो काफ़ी बेहतर काम करके आ रही है। पंद्रह मैचों में चौदह मैचेस श्रीलंका ने जीता है, मात्र एक जो यहाँ पर एल नज़र आ रहा है, लूज जो यहाँ पर हारी हुई जो चीज़ें नज़र आ रही है वो भारत के सामने ही था। और भारत की बात करें पिछला मैच पांच बदलाव किया था बांग्लादेश के सामने, तो वहाँ पर भारत ने मैच गंवाया था, बाकी सब मैचेस भारत ने जीता है। और अगर हम हेड टू हेड की बात करें पिछले दस मुकाबलों में तो भारत ने नौ मुकाबले जीते हैं श्रीलंका के सामने, श्रीलंका ने महज एक मुकाबला जीता है, तो श्रीलंका उस हिसाब से थोड़ी सी पीछे जरूर है। फिलहाल दोस्तों वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले आपसे आग्रह है कि टेलीग्राम को जरूर ज्वाइन कीजिएगा, यहाँ पर आपको हमारी final टीम मिल जाएगी, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अक्षर आउट सुंदर इन, ये सवाल देखिए, अक्षर पटेल को बांग्लादेश के सामने बल्लेबाजी करते हुए उंगलियों में चोट आई थी, उसकी स्कैन रिपोर्ट शायद जब तक जब भी मैं वीडियो बना रहा हूँ तो उसका स्कैन रिपोर्ट अभी तक आया नहीं है। लेकिन वॉशिंगटन सुंदर जो कि बेंगलुरु में एनसीए में कैंप कर रहे थे एशियन गेम की, उनको वापस बुला लिया गया इंडियन टीम में, ये होंगे तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट खिलाड़ी हैं। सोलह वनडे मैच खेल चुके हैं वॉशिंगटन सुंदर। आपको बता दें चलो लेफ्ट हैंड बल्लेबाज है, तमिलनाडु से ताल्लुक है, राइट आर्म ऑफ स्पिनर है, काफ़ी कमाल के गेंदबाज है, तो ये एक बेहतर विकल्प होगा। तो भारतीय टीम और श्रीलंकाई टीम किस प्रकार से होगी क, आ, आ, कल के दिन ये हम देखेंगे। रोहित शर्मा वापसी करेंगे, रोहित शर्मा तो खेल रहे थे, रोहित शर्मा, शुभमन गिल, विराट कोहली, के राहुल, ईशान किशन।
अब मुझे लगता नहीं है कि ईशान किशन को ड्रॉप करेंगे या ईशान की जगह पर तिलक वर्मा को मौका देना चाहते हैं या सूर्य कुमार को देना चाहते हैं, इसकी शक्यता मुझे कम नज़र आ रही है। ईशान किशन खेलेंगे, हार्दिक पांड्या, रविंद्र जडेजा, शार्दुल ठाकुर और वॉशिंगटन सुंदर। यहाँ पर अगर क्रिकेटिंग लॉजिक अपनाया जाए तो वॉशिंगटन सुंदर का खेलना बनता है, लेकिन कुछ एक्सपर्ट ये भी कह सकते हैं कि भाई वॉशिंगटन सुंदर तो सीधा टीम इंडिया में आ रहे हैं, उनको final मैच खिलाओगे, बड़ा मैच क्यों खिलाओगे। लेकिन ये नो डाउट एशिया कप का बड़ा मैच है, लेकिन मेरी नज़र में ये वॉशिंगटन सुंदर के लिए इंपॉर्टेंट मैच होगा। और आप अगर अक्षर पटेल की जगह पर वॉशिंगटन सुंदर को एज अ रिप्लेसमेंट कंसीडर कर रहे हो, अभी भी यहाँ पर चयन करता ने अश्विन का नाम नहीं लिया है, तो ये एक ताजुब की बात है। तो वॉशिंगटन सुंदर को मैं अपनी टीम में रखूँगा क्योंकि अगर ये खेलते हैं स्पिनर्स के लिए पिच मददगार है, तो वॉशिंगटन सुंदर एक एक्स फैक्टर है। लेकिन ना वहीं पर अगर हम देखें शार्दुल ठाकुर ने पिछले मैच में तीन विकेट लिया है तो वो भी खेल सकते हैं, फिफ्टी फिफ्टी मामला है। तो मुझे लगता है टीम मैनेजमेंट ज़्यादातर शार्दुल ठाकुर की ओर ही जाएगी। लेकिन सुंदर का एक फ़ायदा यह है, एक ऑफ स्पिनर है, जडेजा लेफ्ट आर्म है और कुलदीप चाइना मैन है, तो तीन अलग अलग तरीके के बॉलर्स भारत को मिल जाएंगे स्पिनर्स के लिए अगर ये पिच अच्छी रही, जो कि रहने वाली है क्योंकि श्रीलंका फ्लैट पिच नहीं देगा final मैच में। मुझे नहीं लगता है श्रीलंका आपको फ्लैट पिच देगा और टर्निंग ट्रैक ही होगा और टर्निंग ट्रैक में सुंदर अच्छा काम कर सकते हैं। बाकी जसप्रीत बुमराह, मोहम्मद सिराज वापसी करेंगे। श्रीलंका की अगर हम बात करें, प्रसुद निशंका, कुशल मेंडिस कमाल की ओपनिंग की थी, कुशल परे कुशल परेरा, कुशल मेंडिस, सदीरा समर विक्रमा, चरित श्रीलंका, धनंजय डिसोला, दर्शन शंका, दुनित वेलालगे, महिषा तीक्षणा, प्रमोद मधुशन और मथीशा पथिराना काफ़ी सफल गेंदबाज हैं। आपको बताते चलूँ, सबसे ज़्यादा विकेट लेने का रिकॉर्ड एशिया कप में अभी तक पथिराना और वेलालगे का है और दस विकेट हमारे नौ विकेट कुलदीप यादव को भी मिला है। फिलहाल आगे बढ़ जाते हैं, power play, middle over, death over में कौन करेगा गेंदबाजी। जसप्रीत बुमराह, मोहम्मद सिराज नजर आएंगे। अगर सुंदर खेलते हैं तो कुछ ओवर वो कर सकते हैं, हार्दिक पांड्या भी करते हैं पावर प्ले में गेंदबाजी। मिडल ओवर में रविंद्र जडेजा, कुलदीप यादव, सुंदर और हार्दिक पांड्या कर सकते हैं। डेथ ओवर में मोहम्मद सिराज, जसप्रीत बुमराह, हार्दिक पांड्या कर सकते हैं। इनके लिए मधुशन और रजीता में से कोई एक खिलाड़ी खेलेगा तो वो करेगा। मधुशन मुझे लगता है खेलेंगे क्योंकि पिछला मैच अच्छा गया था। महेश तीक्षणा ओपनिंग गेंदबाजी करते हैं, धनंजय डिसिल्वा भी कई बार करते हैं और मथीशा पथिराना भी कई बार ओपनिंग में गेंदबाजी करते हैं पावर प्ले में, लेकिन लेट में आते हैं, आठ नौ ओवर के बाद आते हैं और वो मिडल ओवर में गेंदबाजी करते हैं। दुनित वेलालगे, धनंजय डिसिल्वा और कसुन रजीता, तीक्षणा पथिराना ये डेथ ओवर में गेंदबाजी करेंगे। यहाँ पर शनका भी गेंदबाजी करते हैं, तो ये एक ऑप्शन जरूर है। फिलहाल विकेट कीपर सेक्शन में ईशान किशन, के एल राहुल, कुशल मेंडिस और सदर सदीर समर विक्रमा, जी हाँ सदीर समर विक्रमा का नाम आएगा। तो कुशल मेंडिस और के एल राहुल एक बढ़िया पिकअप है। मैं कुशल मेंडिस के साथ जाऊंगा, केएल राहुल भी मेरे सेकंड पिकअप होंगे। तो यहाँ पर कुशल मेंडिस की अगर हम बात करें, काफ़ी बेहतर इनका आंकड़ा रहा है, तो ये एक पहली पसंद हो के बानवे रन इस एशिया कप में बनाया, उसके बाद इक्यानवे रन पिछले मैच में आए थे। केएल राहुल भी लगातार बेहतर कर रहे हैं, तो वो भी एक अच्छे ऑप्शन है। रोहित शर्मा पिछला मैच जीरो रन, बाकी तीन मैचों में अर्धशतक, इनके साथ आप जा सकते हो, नहीं भी जा सकते हो। भारत अगर बल्लेबाजी करेगी उसके हिसाब से आप डिसाइड करना, अगर भारत पहले बल्लेबाजी करेगी इनको अवॉइड किया जा सकता है। शुभमन गिल, इनका रिकॉर्ड काफ़ी बेहतर था, पिछले मैच में अंडर प्रेशर अच्छी पारी खेली। विराट कोहली ने पिछला मैच खेला नहीं था, लेकिन इनके साथ जाना तो बनता है, इनको कप्तान या वाइस कप्तान बना सकते हैं। पसुद निशंका मैं आपको सजेस्ट करूंगा, इनको आप छोड़ भी सकते हो या फिर आप रखो। करुणारत्ने ये खेलेंगे नहीं। चरित असलंका अच्छी पिकअप है, इनके साथ हम जा सकते हैं, बॉलिंग भी करते हैं, तो ये काफ़ी अच्छे पिकअप हो सकते हैं। पिछले दो मैचेस अंडर प्रेशर अच्छा खेले हैं। श्रेयस अय्यर नहीं खेलने वाले, सूर्य कुमार यादव को नहीं खिलाया जाएगा। कुशल परेरा ये अटैकिंग बल्लेबाज है, ओपनिंग करते हैं शुरुआत में, लेफ्ट हैंड बल्लेबाज हैं, और ये अगर सेट हो गए तो ये अपने दिन किसी को भी बख्शने वाले नहीं है। तो कुशल परेरा मेरी नज़र में एक एक्स फैक्टर है और आप इनकी तरफ जा सकते हो, मेगा लीग में आप इनकी तरफ जा सकते हो, अच्छे खिलाड़ी हैं। और आपको बताते चलूँ, ये अटैकिंग अंदाज में ही बल्लेबाजी करेंगे, यार आराम से बल्लेबाजी नहीं करेंगे। फिलहाल हार्दिक पांड्या आपकी टीम में पिकअप हो भी सकते हैं, नहीं भी हो सकते हैं। हार्दिक पांड्या को आप ले सकते हो, अगर इंडिया चेस कर रही है तो हार्दिक पांड्या इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। रविंद्र जडेजा ऑब्वियस है कि पिच में सपोर्ट है स्पिनर्स के लिए, तो रविंद्र जडेजा है। बाकी अगर फास्ट बॉलर्स के लिए पिच होती तो मैं रविंद्र जडेजा को नहीं लेता। अक्षर पटेल नहीं खेलेंगे, इंजर्ड है, जैसा कि हम आपको पिछले बता चुके हैं, ये कंफर्म है रिपोर्ट कि अक्षर पटेल नहीं खेलेंगे। धनंजय डिसिल्वा, इनको आप ले भी सकते हो, इनको अवॉइड भी कर सकते हो। और दर्शन शनका, इनका भी आप इनको इनका इंक्लूजन मेरी नज़र में ना ही करो तो बेहतर होगा। फिलहाल शार्दुल ठाकुर अगर वो मैच खेलते हैं तो विकेट टेकर है, विकेट हमेशा लेते हैं, पिछले मैच में तीन विकेट लिया था। तुनित वेलालगे सफल गेंदबाज, पाँच इनिंग में दस विकेट है और बल्ले से भी रन इन्होंने बनाया है। वाशिंगटन सुंदर वापसी कर रहे हैं, इनको कॉल किया गया ऐसा कवर अप प्लेयर, सोलह मैच में सोलह विकेट, इकोनॉमी पाँच की है, रन बल्ले से इनके दो सौ तैंतीस आए हैं, खिलाड़ी बेहतरीन है, तो ये एक ऑप्शन होगा, बाकी इनको आप अवॉइड भी कर सकते हो। जसप्रीत बुमराह पिकअप है, मस्ट पिकअप है। मोहम्मद शमी अच्छा रहा था ये एशिया का एशिया कप, लेकिन इनको शायद नहीं लेंगे final में। मोहम्मद सिराज ये भी एक अच्छे विकल्प हैं। तीक्षणा को मैं अवॉइड करूंगा, तीक्षणा का दो मैच कुछ खास गया नहीं था, लेकिन ये गेंदबाज खतरनाक है और अपने दिन ये तीन चार विकेट निकाल सकता है, तो ये आपके लिए पिकअप होंगे। रजीता को शायद खिला नहीं जाएगा। आगे बढ़ते हैं, कुलदीप यादव मस्ट पिकअप है, पथिराना मस्ट पिकअप है, पथिराना सबसे ज़्यादा विकेट लेने वाले खिलाड़ी। और मधुशन आपके ऊपर है, अगर आप अंडर द लाइट श्रीलंका अगर गेंदबाजी करेगी तो मैं मधुशन को एक समय ले सकता हूँ रोहित शर्मा को हटाकर, तो ये एक ऑप्शन है। फिलहाल दोस्तों इंस्टाग्राम जरूर, टेलीग्राम आप हमारे चैनल को ज़रूर ज्वाइन कीजिएगा, लिंक आपको मिल जाएगा। कॉमन प्लेयर और ट्रम्प कार्ड प्लेयर की अगर हम बात करें, हार्दिक पांड्या, विराट कोहली, दुनित वेलालगे, जसप्रीत बुमराह, रोहित शर्मा, पथिराना, केएल राहुल और ऐसे कुछ कॉमन प्लेयर हैं। मेंडिस भी एक कॉमन प्लेयर है, लेकिन ट्रम्प कार्ड कौन से हो सकते हैं?
निशंका हो सकते हैं, शुभमन गिल हो सकते हैं, ईशान किशन हो सकते हैं, दुनित वेलालगे भी हो सकते हैं। शुभमन गिल भी एक कॉमन प्लेयर हैं, दुनित वेलालगे एक ट्रम्प कार्ड हो सकते हैं, मोहम्मद सिराज और धनंजय डिसिल्वा, फिर वाशिंगटन सुंदर, ये सब खिलाड़ी, दसुन शनका, ये सब खिलाड़ी कॉम ट्रम्प कार्ड प्लेयर हो सकते हैं। मेगा लीग में ये आपके लिए पॉइंट ला सकते हैं, लेकिन जो रिलायबल प्लेयर हैं जिनका चलना लगभग लगभग तय होता है वैसे खिलाड़ी विराट कोहली हैं, जसप्रीत बुमराह हैं, पथिराना है और हार्दिक पांड्या हैं। तो ये खिलाड़ी कुछ हद तक कॉमन प्लेयर रहेंगे जो कि आपको हर एक की टीम में नजर आएंगे। फिलहाल हमारी हेड टू हेड की टीम देखिए, हमने कुशल मेंडिस को लिया है। मेरी नज़र में दोस्तों मैं इंडिया टीम को सपोर्ट कर रहा हूँ, इंडिया टीम मैच जीते हमारी यही दुआ है, लेकिन ये मैच फिफ्टी फिफ्टी है, हम इमोशनली कोई चीज़ नहीं कह रहे हैं। ये बिल्कुल सही बात है कि लास्ट दस मैचों में इंडिया ने नौ बार श्रीलंका को हराया, लेकिन अब जो श्रीलंका नज़र आ रही है काफ़ी बेहतर टीम नज़र आ रही है। ये मैच फिफ्टी फिफ्टी है, मैं इसे फिफ्टी वन भी नहीं कहूँगा, ये मैच पूरी तरीके से फिफ्टी फिफ्टी है। इंडिया मैच हार भी सकती है, जीत भी सकती है। तो उस लिहाजे से हमने पांच प्लेयर श्रीलंका के लिए, कुशाल मेंडिस, निसंका, निसंका को आप अवॉइड कर सकते हो, अगर आप लेना चाहो तो ले सकते हो, निसंका को अवॉइड कर सकते हो। बाकी निसंका अच्छे विकल्प है, इनकी जगह आप कुशल परेरा या फिर सदीरा समर विक्रमा को भी ले सकते हो, धनंजय डिसिल्वा या फिर आप चरित असलंका को भी ले सकते हो। धनंजय डिसिल्वा, दुनित वेलालगे और पथिराना, तो ये मेरे पिकअप हैं। बाकी यहाँ पर अगर आप चाहो तो धनंजय डिसिल्वा की जगह तीक्ष्णा को एड कर सकते हो। और ये हमारी सेफ टीम है, ये अभी कोई फाइनल टीम नहीं है, टॉस के बाद ही मेन टीम होगी। विराट कोहली को एक बार फिर से मैंने कप्तान रखा है, एज यूजुअल मुझे ऐसा लग रहा है रन बना सकते हैं। बाकी शुभमन गिल भी एक अच्छे ऑप्शन हो सकते हैं। और अगर हम बात करें कुलदीप यादव मेरे वाइस कप्तान के विकल्प होंगे। तो दोस्तों ये इस प्रकार से टीम है। बाकी के एल राहुल भी एक अच्छे विकल्प हैं, के एल राहुल को भी आप अपनी टीम में ले सकते हो। तो आप सात चार के साथ भी अगर आप जाना चाहो तो आप जा सकते हो, लेकिन मेरा रिकमेंडेशन ये रहेगा छः पाँच के साथ जाओ, बैलेंस टीम लेके जाओ, क्योंकि श्रीलंका टक्कर देगी, वो पिच आसान नहीं रहेगी, तो टक्कर वाला मैच होगा। तो इस लिहाज से हमारी ये टीम है, लेकिन ये फाइनल टीम नहीं है, टॉस के बाद आपको फाइनल टीम मिल जाएगी। फिलहाल दोस्तों लाइव कमेंट्री सुनने के लिए मास्टर शॉट को आप जरूर सब्सक्राइब करें और हमारे साथ बने रहें। अगर आपकी कोई सुझाव होंगे, कोई राय होगी तो ज़रूर साझा करें। The cricket lion show को देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। ये वीडियो यहीं तक थी, मिलते हैं एक नए वीडियो में नए एनालिसिस के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।